हरे किष्णा आज की इस क्लास में सभी बैक्ताओं का स्वागत करें अब जय राधा माधा कितन के साथ आज की एक लास स्टार्ट करेंगे जय राधा माधावन गुंज पिहारी गोपी जाना माधी दिमरे लारी जय राधा माधावन गुंज पिहारी गोपी जाना माधी दिमरे लारी जय शोदान गड़ा बज़ जय राधा माधा गुंज पिहारी गोपी जाना माधी दिमरे लारी अरे क्रिष्ना ऍरे गरेशना नारे भी Ingat Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare आड ही आश आ या ठीन कोलुग अजया U Dishes अट हे ररीख किस्ल ऑने अजया हे ररीख किंटन में बड जाने याया दाधागो बिंदे नादागो बिंदे माती याया दाधा माधादा मामधादागे नादी जया जोदानी पाइदे, जया जोदानी पाइदे, जया जोदानी पाइदे, जया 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 पाभुपा, पाभुपा, जया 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 पाभुपा मित्ताइ गोर हारी गोर, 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 हारी शी चेतने भागोतां के आधी खंड से चेतने भागोतां के इस आधी खंड बे हम ने कल 26 में शलोक तक किया था जिसमें हम नित्यानन प्रभू बल्राम जी की महीमा का शावन किया था बल्राम जी की रासलीला बल्राम जी के दोसरे काहिकला किस तरह से बल्राम जी नित्यानन प्रभू के रूप में चेतने महा प्रभू की और शायन बल्राम के रूप में करशनी की सेवा करते हैं आज हम उसके आगे पुनी निलाओं का शावन करेंगे इसमें उपागिया मनो गंधर्वे वनिता शोभी मंडरे रेमे करेनु यूथेशु महेंदर इव वारनह नेदुर दुन्द भयो योमी नेदर दुन्द भयो व्यमनी सारे गंधर्व लोग जब रास्लिय चल देती हैं सारे गंधर्व लोग बल्रामजी की महिमा पर गुनगान करें बल्रामजी प्रकार से यंग गोपियों के बीच में रास्लिय लकरस जैसे इंदर का हाथी एरावत जो है हाथीनियों के संग में उनके सरकल के बीच दिखाई देता है उसी प्रकार से बल्रामजी शोवा पारे थी उसी समय आकाश में दुन्दवियां बज़ रही थी भेवान की बल्रामजी के संगत्य को देखते हैं गंदर में इंजॉय कर रहे थे और उपर से पुष्पों की वर्षा कर रहे थे ग्रेट सेजेज जो है बल्रामजी के इन वीर कारियों की पर सुष्पों कर रहे तो कई जगे पर लिखा है उद्ग्यान की जगे उद्ग्यान है और महंद्र वर्णों महंद्र वर्णा की जगे दोनों का मिनिक से हैं कि दोनों वन श्रीमन भागवतन से हैं दोनों आगे हैं ये स्त्री संग मुनिगाने करेन निंदन तारो रा मेरा रा से करेन स्थवन हलाकि संद लोग मुनि लोग इस्त्रियों के संग की निंदा करते हैं लेकिन यहां पर बल्राम जी जब स्त्रियों के संग है तो उनकी प्रसंशा की जाए कि क्योंकि वस्त्रियाँ की गोपियां है वह स्त्रियाँ की सामनि इस्त्रिया नहीं है कि वह स्त्रियों के गोपियां है जो भाजवान के शुद्वच्टे हैं उनके साथ बग्राद जी गरत्य करा है क्योंकि श्रीवद भागोतन के दूसरे सकंद के पहले अध्याय के तीसरे चोथे क्योंकि शुद्वर्ण प्रिक्षित महराज को बोलते हैं कि निंदा करतें कि जो किस्ट्री संग है या जो लोग स्ट्रियों से आ सक्त हैं उनके बारों महराज क्ल राजा परिक्षित इस प्रकार जो इस्त्री भोगी परिवार हैं, ऐसे एक व्यक्तियों का जीवन रात्री में, सोने में या मैथुन करने में चला जाता है, दिन जो है, मनी मेंकिंग में चला जाता है, मैंटेनिंग फैमिली मेंबर्स, जो लोग आत्मत अत्तों में नहीं हैं, वो जीवन की समस्याओं को नहीं समझ पाते हैं, या वो शरीर के, शरीर के सिपाहियों में जैसे शरीर, संतान, पत्नी इन में इतने ज़्यादा आसक्त हो जाते हैं, कि वो अपना पुरा जीवन वैस कर देते हैं, वैस कर देते हैं, हलाकि उनके परस परियाद तो अनुभव होता है, फिर भी वो ख्यार विनाश होने वाला है, उसको नहीं देख पाते हैं, इसे परकार श्रीवन भागवतन के तीसरे सकंद के 31 अध्याय में, 31 अध्याय के 32 बैने श्लोक में भी कपिल देव, अपनी मता देव, उति को यह ग्यान देते हैं, अगर जीव, यह जीवन पाके भी फिर से गलत कारियों में अपने आपको लगा जाता है, या ऐसे व्यक्तियों से परभावित हो जाता है, जो इंदरी विश्यों में है, और मेथुन के सुख की कोज़ करने लगता है, इसी में डुप जाता है, तो फिर से नरग की तरफ जाता है, वो तुथफुल्नेस, क्लीनिनेस, मर्शी, सत्यता, सोचता, दया, गंधीरता, आप दियाते हैं, बुद्धिया, साक्षात का, लज्जा, तपस्या, यश, क्षमाशी इंता, मन के निगरह, इंद्रियों को निगरह, भागे, आदी ये सब जो है, आवसर्खो देता है, व्यक्ति को ऐसे व्यक्ति से किसी दूसरे व्यक्ति से नहीं संग होना चाहिए, जिसको आत्म शाक्षात का ग्यान नहीं है, और जो केवल मात्र एक नाचने वाले कुटे से ज्यादा नहीं है, इस्त्रियों के हाथ नाचने वाले कुटे से ज्यादा नहीं है, उनका संग नहीं होना से, किसी व्यक्ति का इस अंसार में बंधन उन लोगों से होता है, जो या तो इस्त्रियों से बहुत ज़्यादा चेह दूते हैं, या आ सकते हैं, या फिर उन लोगों से जो इस्त्रियों से आ सकते हैं, इस्त्री संगी हैं, उन लोगों से आ सकते हैं, हुँ देखते हैं कि ये कपिल देजी बताने है द्धारम देवुर्टी को कि प्रम्भा जी स्वेम मोहित हो गये थे अपने कन्या के आंकर्शन से और इस तरह से हम देखते हैं कि केवल नारायन को छोड़के सभी जगे सभी लोग भागवान की इस दोतिक माया से आकर्शन को देखते हैं भागवान कपिल देव जी भी देवुती को शिक्षा दे रहे हैं कि मेरे माया की शक्ति देखिए मैं इस तरी के रूप में जब मेरी माया की शक्ति काम करती है तो उसकी आईब्रोग की आईब्रोग की भाओं की मुमेंट से ही पुरे जगत कंट्रोल हो सकता है जो व्यक्ति योग के शिक्षर पर पहुंचना चाहता है और जैसे आत्मशक्षात का राप्त हो गया है वो उसे मुझे मेरी सेवा करनी चाहिए मैंगवान का पिल दिव बोल रहा है और ऐसी आत्षक श्त्री से संग नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा संग को शास्त्रों में नरक का द्वार बताएगा जो अस्त्री को ये सब धर्म पतनी के अलावा बोला गया कोई भेसे धर्म पतनी के अलावा जिसके तरफा कर कोई ब्हुटिया करशीट हो गया अस्त्री जो है अक्वान के Umgaurida क्रेट की गई, इस माया ही है और जो इसमेकार माया से आकर्शित हो जाता है उसको जाना जरूरी है कि ये मरत का दौर है जिससे हाथी जो है किसी अंधे कुए को देखता है अगर कुए गहां से ढखा हो तो हाथी इसको दिखाई मेंता हूँ जाकि उस गड़े में गिर जा इसा जिए जो पिछले जनद में किसी इस्तरी से आ सकता था इस बार उसको इस्तरी का रूप मिला और वो अब मुर्ख था पुरूश को बाया समझ को उसकी तरह बाकर्शित हो और इसा पुरूशको एक के श्तरी को प्रूशको मया कारिदमेट समझना चाहिए उसकी प्रकार इस्तरी को भी पो पुरुशको एक मया कारिदमेट समय आच प्राचिन बरही को कि जो लोग इस सुन्दर जीवन में क्यों सुन्दर जीवन में ही इंट्रेस्टेड हैं ग्रस्त बनके पुत्र और पत्ने में आ सकतो के और साचिंग आफ्टर वेल थिंग देट सच थिंग सार मुझ सुसने के लाइफ का उद्देशी इस इस प्रकार के लोग विमेन प्रकार के शरीरों में घूमते रहते हैं बिना जीवन के लक्ष प्रकार के नारद मुनी ने इस प्रकार से प्राजा प्राचिंग भेरी को कुरंजना और कुरंजनी की स्टोरी सुनाई कथा सुनाई और किस प्रकार से स्ट्री संग का दुष्परिणाम होता ये भी बताया मारद मुनी मारद जब राचिंग भेरी को एक्स्प्लेंड करते हैं के मेरे प्री ये राजा स्ट्री जो है शुरू में बहुत अकर्शिक लगती है बट लास्ट में बहुत डिस्टर्बिंग हो जाती है उसका उसी प्रकार से उधार बताया के जैसे फ्लावा होता है जो शुरू में बहुत बिगिनिंग में बहुत सुंदर लगता है और लास्ट में डीटेस्टेबल हो जाता है इस तरी के संग करने से जीव जो है लस्टी डिजायर कामी इच्छाओं से कामी इच्छाओं में उलच जाता है और मेथुन कानद प्राप्त करने का प्रयास करता है जैसे कोई वेक्ति फ्रेश फुलावर को सुगद्र प्राप्त करने का प्रयास करता है इस परकार वो स्त्री संग में इंद्रीत रप्तिक में अपने जीवा से लेके जननांगों तक इंजॉय करने जब रहास करता इस तरीके से वो अपने आपको फैमिली लाइख में बहुत हैपी समझता अपनी पत्मी के साथ सहयोक्तों के वो इस प्रकार के विचारों में डुबा लेता अपने अपने पत्मी से और बच्चों से बात करने में इंजॉयमेंट आनन्द का फिल करता है जो कि उसे मदुर भौरे के समान दिखाई देते हैं वो हवरा जो जगे जगे से फ्लावर से शहद इखटा करता है वो भूल जाता है काल सामने है जो उसके दिद परतिर उसका समय लेता जारा काल पास में आता जारा, काल रुपी अजगर पास में आता जारा वो देखने ही पाता है कि लाइफ प्रकार किस प्रकार से दीमी हो रही है न वो ही अवराज के बारे में चंता करता है जो से पिछे से मारने का प्रयास करें इसको समझने का प्रयास करो नारत मनी को प्राचिन बर्शी को आप बहुत तुवीदा पुर्ण स्थिति में हो और सारी तरफ से आपको भय है मेरे प्रेकिंग जैसे जंगल में हिरन के स्थिति होती है वैसी स्थिति समझो जो चारहों तरफ से भैवीद रहता है कभी शेर के डर से, चीते के डर से, कभी डॉग के डर से अपने बारे में पूरा सोचो जो आपकी स्वर्ण की जाने की मनों कामना है वह एँ जाए करने की उसको छोड़ो इस ग्रस्त जीवां को छोड़ो जो मैथुन कारियों से पूर्ण है और इस प्रकार की कथाएं भी सुनना छोड़ो और इस प्रकार टेक दे शेल्टर आफ दे सप्रेम लाड भागवान पूरत प्रस्था भागवान का श्राव देए मुप्त जीवां के आशिरवाद से इस प्रकार से प्लीज गिव अप यूर अट्रेक्शन फर मतिदेग्जिस बहुतिक प्रकार्थी के सावंद को आकाशन को छोड़ो इसी प्रकार के शुक्देगो स्वामी परिक्षित महराज को वैश्नाव जो ग्रस्ते करिंग परिवत उसके बारे में बता रहें को वैश्नाव किंग प्रिएवत वैश्नाव राजी प्रीवत प्रिवत उत्वार्ध भड़ा मनुख प्रदो वो अपनी पत्नी बहुत बहुत प्रैम करते थे और इस प्रकार उनका प्रेम बढ़ता गया और उनके स्त्री रुपे व्यवार से, जैसे किस प्रकार से वो अपने आपको ड्रेसिंग करती थी, मस्तर पहनती थी, किस प्रकार से चलती थी, किस प्रकार से उत्ती थी, किस प्रकार से स्माइल करती थी, किस प्रकार से हस्ती थी उनकी द्रश्टी किस प्रकार से पढ़ती थी इससे उस रानी बहिर्शमतिस में उनकी इनर्जी को बढ़ाया हलां कि वो बहुत महानात्मा थे लेकिन वो इस तरी के इस वेवार से अपने आपको भूल गए और एक सामानी व्यक्ति की तरह वेवार करने लगे हलां कि वो महात्मा थे ग्रेट वैशना थे मनों के पुत्रत है प्रीवत महाराज इसी भागवतम में आगे करीम प्रीवत ने यह जो भौतिक इंज्जामेंट की लाइफ इसको प्रिटिसाइज किया किस प्रकार से मेरे इंद्री तप्ति के कारण हूँ मैं कितना गिर गया मैं में इंज्जामेंट के इस कुए में गिर गया जो कुए जैसे धास से कवर्ड कुए रहता है अब भावत हो गया अब मैं नहीं इंज्जाइ करना आई वेड इंडफ अब मुझे उन जाइवन नहीं करना है किस तरह से मैं अपनी पत्मे के हाथ में एक नाचले वाला बंदर बन गया और किस तरह से में पत्ति तोगा किसी प्रकार श्रीमद भागवतम भागवान रिश्ब्द ये सब भागवान के लगल बतारा हैं इसे प्रकार से ये सब किसली बता जा रहा है कि बल राम जी जो स्थ्रियों के साथ संकरें वो सादर रिस्त्रियां नहीं हैं वो गोपियां जो समाली वेक्ति है उसका विवारे साथ दाए ये समझाएगा भागवान रिश्ब्द यसनी प्रकार बोलता है अपने पत्रों से, सो पत्रों से मोलता है कि सारे सास्त्रों करेना है कि शुद्वक्ति की सेवा करने से व्यक्ति जीवन में वक्त हो जाता है और सांसरी के लोगों का सिर्क के साथ संकरने से वो जो लोग मटेन इंजॉर्मेंट और स्थ्री में विजी हैं वो अंधकार के मारत में चले जाता है कोई व्यक्ति बहुत विद्वान हो सकता है और पागल हो सकता है प्रमत हो सकता है अगर उस समझता नहीं है कि जो ये निदरी तरप्ती की जो क्रिया है ये यूजलेस है वेस्टेज आफ टाइन में भी आर्थ वो अपने स्वाहिम के इंट्रेस्ट को भूलके वो इस बहुती जगत में प्रशन होने का प्रयास करता है उसका इंट्रेस्ट अपने घर के केंद्रित रहता है और उसका जो गरस्त जीवन है सेक्शुल इंटर कोर्स मेथुन क्रिया करने में बीच जाता उसके सारे कारिया इस से उसको सारे बहुत इक दुखाता है इस प्रकार से वो एक मूर्ख पश्यू के समाना है इस बहुती जगत में का जो इस बहुती जगत में केंद्र बिंदो इत्री और बुरूश के वीच आकर जो आशा in मेलबी मेल ओ या मनुष मेल फिर मेल इस गलत धाना के करण जो इस प्रकास से स्त्रीव पुरुष को बांध के रखता है व्यक्ति अपनी शरीर से, घर से प्रॉपर्टी से, चिल्डरन से संबंदियों से वेल्ट से आकशित हो जाता है और व्यक्ति अपने लाइफ के जीवन के भ्राम को बढ़ा लेता है और मैं और मेरा के बारे में सुचता है जब इस प्रकास से व्यक्ति के हड़े में किसी पूरुष जन्मी के अच्छी क्रिया से ये बंदन दीला पड़ता है तो व्यक्ति का इस से आसक्ति कम हो जाता है घर से इस्तरी से और बच्छों से और उसका जो भ्राम का आई एंड माइंड में और मेरा का भ्राम से दूर हो जाता है और मुक्त हो जाता है और वो आदिया अपमें जिगत में जाता है अजामिल को जब यम्दूतों के बंदनों से फ्री किया गया था विश्नुदूतों ने उसने इस भौती जिगत के इस इंज्वयमेंट की निंदा की अजामिल भी इसा फोस गया उसने भौती जिगत की इंज्वयमेंट की शीमेंत भागो टर्में अपने हम को शरी समझ कर इंदरी तरप्तों की इच्छाओं से बंद जाता है और अलग अलग प्रकार की पूर्णे और पाप करने लगता है इसी को कर्म बंदन बोलता है अब मैं अजामिल बोलता है अब मैं अपने आपको इस बहुतिक बंदन से मुक्त कर लूँगा जो भागवान की माया शक्ती के कारण हुआ था और हो माया शक्ती एक इस्त्री के रूप में बहुत पतित आत्मा होने के करण में भागवान की माया शक्ती के सिकार हो गया अब में एक नाचने वाले कुत्ते की तरह हो गया जिसकी रस्सी एक इस्त्री के हाथ हो मैं अपने अप सारी कामी इच्छाओं को छोड़ा दूँगा और अपने आपको इस भरम से हटा दूँगा मैं करपालू हो जाओंगा मैं सभी लोगों का हितेशी हो जाओंगा सभी जियों का और हमेशा अपने आपको कृष्ण की भक्ती में डुब़ए रुखूंगा या जामिल ने सोचा क्येवल मात्र मैंने भक्तों के संग में भगवान का नाम किया उसके करन मेरा हर देर पवित्र हो गया है अब मैं फिर से शिकार नहीं बनूँगा इस भौती जगत के जूठे इंदरी विश्यों का मैं अब परम सत्य में अपने आपको फिक्स कर लूँगा इसके बाद मैं अपने आपको शरीर से परिशित नहीं करूँगा मैं आई एंड माइन मेर मेरे की इस गलत प्रहाणा से उठ जाओंगा और मैं अपने मन को हमेशा करशन के चरण करने में लेगा इस श्रीमत भागवता में यमराज अपने सेव को यम्दूतों को बोलते हैं जो परामर्स होते हैं वो बहुत उच्छे कोटी के भक्त होते हैं मटल इंजॉर्मेंट का बहुत इक चीज का कोई स्वाद नहीं रहता है वो केवल भागवाद इतरुष्ण के चरण कमलों के विश्यों में उससे जो शहद निकलता उसको पीते हैं मैरे यम्दूतों प्रीयम्दूतों उन लोगों को परिश्मेंट के लिए लाना जो इस भागवान के चरण कमलों के मधुपान को नहीं करते हैं जो प्रहुंस से अशोशीट नहीं करता है और जो केवल मातर परिवारिक जीवन और इस बहुती जाएट के इंजॉयमेंट में लगे रहते हैं जो कि नरक करास्ता इसी श्रीमत भागोतर में डिस्काइब किया गया है किस प्रकार प्रज्यापति दक्ष्ट और उसके उन्समाइब करें प्रवर्ति में जाना स्कींच कि प्रवर्र्थ किसी सेह सार में रहो। जब जु विध्यादोनों का किंग है जो चित्रकेतु है। उसने शिवजी जो परहमांस है परहमांसों कि भगध्वाद है और जो अव्धूदून欸 स्रेष्थ है उनको पारवतिं को इंब्रास करते विडेखा। कि शीमत भागत में बोलता है यह विए ली उसने कमेंट इस को सजा मिला शीमत भागोत उनके साफने सकन्द में आता है कि परलाद माराज अपने असुर मित्रों से बोलते है ऐसा व्यक्ति जो अपने परिवार को बहुत प्री हो अपने हर्दे में जो हमेश हमके चित्रे रखता हो वो उनका संग कैसे छोड़ सकता है इस्पेशली जो पत्नी होती है बहुत काइंड और सिप्पेथिटिक सानुम होती रखती है और अपने पती को अकेले में प्रशन करने का प्रयास करती है कौन व्यक्ति है जो ऐसा डीर और अफेक्शनेट माइफ को छोड़ सकता है दो प्रकार के इंद्रियों के विश्यक्रिक तो जैनिटल्स जनरांग और टंग इन दोग को सेवा करने के लिए व्यक्ति इस बहुती परिस्थिते में फस जाता है और इससे बहुत कैसे निकल सकता है इसे बहुती सिदा सरसी ठाकूरत में एक टिपड़ी में है श्रीमाद भागवत तर्म में प्रलार महराज नर्शित देव की स्तूति करते समझ से बोलते हैं कि जो मैथुन जीवन है ये दो हाथों को रगड़ने के समान एक जो खुजली होती है उसको दूर करने को ग्रह मे दी जो होते हैं वो वास्तों में ग्रस्त नहीं तताकति ग्रस्त हैं उन पर कोई आधियत में ग्यान नहीं रहता है वो सुचने किस प्रकार से जो दो दो हाथों को रगड़ने के जो खुजली निकलती है यह इस संसार की सबसे बड़ी हैपीनेस हाला कि यह इस संसार मैं सारे दुखों का कारण है जो करपन लोग रहते हैं तो फूल्स मूर्थ लोग जो प्रहामणों के अपरोच रहते हैं वो इस प्रकार से रिपीटेट सेंसे जावेट से भी परसम नहीं रहते हैं लेकिन जो धीर हैं सोबर हैं वो इस फुजली की शक्ति को फुजली के जो प्रवर्ति इसको सहन करते ह और मूर्थ और धूर्तों के समान इस अंसाद में दुफ नहीं पाते हैं क्यों धीर वेक्टी हो इसी प्रकार से चार आश्रमों को वर्णन करते हैं नारद मुनी माराजी उदिश्टी से बोलते हैं शिमत दागवतन के साथवें सकन के बारवें अध्याय के छटे साथवें नौवें गया मेश्टी को व्यक्टी को चार आश्रम गरस्त आश्रम को इस्त्री से उतना ही संग्य करना चाहिए जितना जरूरी है या उन लोगों से जो इस्त्री संग्य है और एक भर्मचारी जिसने गरस्त आश्रम शिकार नहीं किया है उसको तो रिजिटली दर्टा के साथ अननसरी टॉकिंग में गुमें इस्त्री के बारे में अननसरी बात करना है या उसके साथ बात करना है उनके बारे में बात करना ś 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 मख्षन जब अगनी के संपत में इगा, पुरुष जब स्तीर के संग में आईगा, तौ/. पुरुष जब इसकिर में संगर थो पहिलेगा। त़ै मैं फिरुश को स्तीर के संग थाएक हो मुष्था, उन पत्री के राकांट में नहीं रहना है। इसी प्रकार से उसे अपनी अन्य स्थियों का संग वित्याग दना चाहिए एक वेक्ति को वेमेन के साथ वो उत्रा ही एसोशीट होना चाहिए उत्रा ही संगत करना चाहिए जितना जरूरी है जब तक की वेक्ति पुरी तरिके से आत्मे शाक्षात करना ही हो गया या जब तक वो अपने शरीर को आत्मा नहीं मानवाई जब तक वो अपने शरीर को जब तक वो अपने शरीर को आत्मा मानता रहेगा वो इस द्वंद के धार्णा से मुक्त नहीं हो सकता है गुदंदिक की धार्णा के स्त्री और पुरुश क्योंकि वो शरीर के लेवल पे इस परकार से अगर वो स्त्री और पुरुश की धार्णा तो अच्छी तरह नहीं समझ पा रहा है तो उसका पतन निश्चित है और उसकी बुद्धी ब्रहमित हो जिस परकार सारे रूल्स और रेगुलेशन गरस्ट के ओपर सन्यासी के ओपर बराबर लगते हैं लेकिन गरस्ट को अपने गुरु के आग्या से गरस्ट अपने गुरु के आग्या से मैथम के काले में तभी लगता है जब उसे सम्तान उत्पन निकर भी स्रिमत भागवता हमें नारभ मुनी युद श्री महाराज को काते है अगर कोई विक्टी इस प्रकार से अपने स्थ्री पतनी से इस प्रकार से आ सकती से मुखत आ सकता है वो भेवान को राप्त कर सकता है भ्हवान को जीत सकता है, जो भ्हवान किसी दिवारा जीते नहीं जा सकता है इस प्रकार मुक्तों के व्यक्ति को अपने पतनी के शरीर से शरीर के आसकती से मुक्तों हो जाना चाहिए कि अल्टिमेटली ये शरीर जो है बात में कीड़ों का शिकार हो जाएगा, कीड़ा या मल का शिकार हो गए या राख का शिकार हो जाने पर राख का शिकार हो इस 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 इसकी कोतुला में भगवान कितने बड़े हैं ये शरीर कितना नगली जिवल है नगण नहीं है इस नगण शरीर जो अल्टीमेट लिए स्टूल में बदल जाएगा मल में बदल जाएगा किड़े में बदल जाएगा या राख में बदल जाएगा लियक्ति केवाले अद्धरियों के दौरा चलता है इंद्रीयों के आधार पर चलता है विशेश्ट उपसे जीवा जननांगे करें वो अंतने ग्रस्त ग्रस्ती कुत्ता कहलाता है जो कि अब अपने इंद्रियों को संतुष्ट करना इसे पिकार्शिब श्रीमान भागोतम के नौवेस कंद में शौबरी मुनी पश्चाताग करते हैं वो कहता है एक व्यक्ति को जो इस बहुती जगी समुक्त होना चाहता है उन व्यक्तियों से उन व्यक्तियों को संग नहीं करना चाहिए जो केवल मैंथों जीवन में ही रूची रखते हैं अपनी इंद्रियों को एस अदर्श्य देखने में सुनने में बोलने में चलने में अपने आपको नहीं रहना चाहिए व्यक्तियों को हमेशा एकांत स्थान में रहना चाहिए अपने मन को हमेशा हगवान के चन्म कमनों में लगाना चाहिए अगर उसको कोई संग चाहिए तो उसको पुनी वेक्टिव का संग करना चाहिए जो उस प्रकार की क्रियाओं में लगेगा इसी में नौए स्कन में सुखदेगों सामी परिक्षित मारा से कहते हैं स्क्रिय पुरुष के बीज़ आकर्शन है वो हर जगे है इस पुरे संसार में है चाहिए पशुयोनी में अचाहिए पनिश योनी में और इससे सबी भाईबीत रहते हैं इस प्रकार की फिलिंग जो है इवन बड़े-बड़े प्रमाजी शिवजी में है वो भी इससे भाईबीत रहते हैं दूसरे लोगों के क्या कहना जो इस बहती जगे शुक्देगो सामी औरवर्शी के बड़न करते है औरवर्शी पुरुरुष औरवर्शी पुरुरुष से बोलती है राजा पुरुरुष से बोलती है औरवर्शी मेरे पुरुष राजा आप एक पुरुष हैं हीरो हैं और मेरे विरह में अपना जीवन मत त्याग दीजिए देली रखें सोबर बनिये और इंद्रियों को अपने पर हावी मत होने जिए जैसे फॉक्स या लोबड़ी होती लोबड़ी को चंचल होती जैसे इंद्रियों को उतना चंचल मत होती मत दीजिए को अपने आपको खाने मत दीजिए मत इंद्रियों को अपने आप पर हाव हन दीजिए सभ Judah में अधरी को तम्हें समयना चाहिए कि I इस्त्री का हर्दे लोगडी के समान है इस्त्री के से मित्रता करना बुद्धी मानी नहीं इस्त्री उस इस्त्री जो वर्ग है वो मरसी लेस होते है और चालाक होते हैं क्रूर चालाक होते हैं वे थोड़ा सा भी अपराद को सहन नहीं कर सकते हैं अपने आनन्द के लिए कुछ भी आधार्मिक कारी कर सकते हैं और इस प्रकार से वे एक पतिया भालता का हतिया करने में भी उन्हें हिचक नहीं होते हैं एक पुरुष इस्त्री को बड़ी आसानी से आकर्शित कर लेता है। इसलिए जो जो पॉलिटेड वॉमेन रहती है, जो प्रदूशित इस्त्रीयां रहती है। वो जो उनका हितेशी पुरुष से उसको छोड़के अपना सम्मन फाल्स प्रेंड्शिप जो है। उरक्षों से स्तापित करती है। उस प्रकार से वो नएने मितरों को बनाती है। एक के बादे। इसी नए हिसे प्रदिन में लिखा है। महराज जयाति देमियाणी से बोलते है इस तरी संध की निंता कढ़ते हैं कहते हैं और उसको बोलते है इसका हाजी सबहुन दे बक्रा और बत्री की कहने सब्सक्राइब इसी परकार सिग्यारवा स्कर्ण में जो नौ योगंदर में से श्री प्रबुत बोलते हैं नौ योगंदर में से एक प्रबुत बोलते हैं मेल और फिमेल इसका रोल करके इस सन्सार में एक दूर से सहीयोग करते हैं मैथुन के संब्द इस्थाधित करते हैं इस प्रकार से वे हमेशा कॉंस्टेंटली बहुती गुर्से प्रयास करते हैं अपनी अनहपीनेस को खत्ब करने के लिए और अपने आनंद को बढ़ाने के लिए बढ़ हम देखते हैं कि वो इसके अपोजिटी रिजल्ट प्राप्त करते हैं उनकी हैपीनेस जो ऐसा करने से लिए हैपीनेस चली जाती है और जैसे इसे वो आगे बढ़ते जाते हैं उनका मैट्रियल का डिसकमफर्ट बढ़ता जाता है मौतिक असुदाएं बढ़ती जाती जैसे सिवागे बढ़ते हैं जो वेल्ट है ये हमेशा दुख का कारण है इसको प्राथ करना बहुत डिफिकल्ट है और ये वास्तों में आत्मा के बढ़त्यू का कारण है वेल्टी को इसके एक इत्रित कहने से क्या सुख मिलता है और इस प्रकार से वेल्टी किस प्रकार से हैपीनिस प्राप्त कर सकता है घर से बच्चों से और संबादियों से जो कि उस व्यक्ति के हाड़न मनी से ही बालन होता है शीमत भागतम की गर्वेस करनके पांच वद्धिया की तेर्वेस लोट में के चमसा जो श्री चमसा नमी निवी को निवी महराज को इस प्रकार उपदेश देते हैं कहते हैं जो रिलिजियस सेक्स है जो धर्म के अनुसार किया गा मैतों मैं उसको शास्त्रों मैं परमिट किया गया है पर केवल संतानों करती के लिए शरीर के शोशन के लिए नहीं लेकिन जो लेस इंटेलिजेंट मेटलिस्टिक में बहुत इकतावा दिये वह समझ नहीं पाते है कि उनकी जो लाइफ में ड्यूटी है वो उनको लाइफ में जो करता भी है वो अधियत्मिक प्लेटफॉर्म में करने चाहिए बद्द जीव इस अंसार में बंद जाते हैं अपने शरीर के क्रियाओं में अपने संबंदियों में और उनके साथ आसपास की वस्ति इस प्रकार की गर्वित और मूर्प वाले इस्तिती में जो बद्द जीवे दूसरे जीवों से इर्शा करता है भगवान से इर्शा करता है जो उनके हर्दे में सारे सभी के हड़े में बैठा है इस प्रकार से इर्शा के करण वो दूसरों को अपराद पहुचाता है और कंडिशिस और ग्रेजोली फॉल डाउन देरे देरे नरक में गिर जाए भगवान कुष्ण उद्धव को महराज यदू और अउधूत सादू दबतातरे के बीच का है बारतला बताता है जो एक कबूता रोज की पत्नी के बारे में बताता है वो जो दतत्रे वाला कहानी है जो अवदूत ब्राबड है महराज जी यदू को बताते हैं महराज यदू तो जो जी ये जीव है बद्द जीव है ये शर्ग में भी और नरक में भी दोनों में दुख पाता है और दोनों में ये बिना प्रियास करें जब दुख प्राप कर लेता है तो उसी तरह बिना प्रियास करें भी सुख मिल जाएगा जो विक्ति अपनी इंद्रियों को कंट्रोल करने में खेल हो जाता है वो तुरत एक इस्त्री को देखे आकर्शित हो जाता है जो कि भागवान की माया शक्ति की गुदारा बनी हुए वास्तों में जब कोई स्त्री बहुत मीठे सद्दों में आकर्शक सद्दों में बात करती है स्माइल करती है और अपने शरीर के अंगों को दिलाती दूलाती है तो उस व्यक्ति का जो पुरुष ये उसका माइन इमिजिटली कप्चर हो जाता है खिच जाता है श्त्री की तरह और जो इस तरह से वो इस जगत के अंधिकार में अंधिकों में डूल जाता है जैसे जो कीड़ा रहता है पतंगा रहता है वो दीपक की तरफ आकर्शी चले जाता है क्योंकि दीपक की लोग उसको बहुत अच्छी लगता एक मुथवेक्टी जिस जिस के पास बुद्धी नहीं है यह इस परकार से उसका मी की तरह हो जाता है जो जिसने अपने को आप उच्छी करेंट कर रखा है माहीं वस्तों से ढग-प उच्छी आपको डे अपने को डेकरिक एक हैं और दूसरे कास्मेटिक्स इस परकार से इंद्री तब्तिक के पेगर होते वे उत्षुक होते वे यह जो मूर्ख है अपने सारे मुद्धी को खो देता है और एक पतंगा जैसे दीपंच में आग में जलके नस्ट हो जाता है इसी परकार से वो भी इस काम की आग में जलकर अपने आपको काई हुअ अब इस दिए ईक सेंत्र इपसें जो है उसको कभी वी इस तरह से यह इस तरी का सपछन नहीं करना चाहिए बिसला गए एक साधू को तो एक हुडन लकडी कि जो इस तरी लकडी की इसकी मूरतिया डॉल था इसको मीश नहीं काना जाए आपना पैलों सो भी इस प्रकार से इस्त्री के संग्वाने से वो भाइवान की वाया शक्ती के वारा उसी प्रकार से केंद्रित हो जाएगा जैसे एक एलिफेंट जो होता है मेल एलिफेंट फीमेल एलिफेंट की तरफ आकाशितों इसको टच करने के लिए रास्ते में शिकारी द्वारा बनाए गड़े में के जाए एक बुद्धिमान व्यक्ति किसी भी परिस्तिती में उसे एक सुम्दर स्तरी को एक्स्प्लॉइट नहीं करना चाहिए अपने इंद्री द्वत्ति के लिए जैसे एक जो हाथी है जब वो दूसरी हाथीनी के साथ एंजाएं करने का आनद प्राप्त करने का प्रयास करते हैं तो दूसरे जो अलिफेंट है वो उसको मार डालते है क्योंकि वो भी उसी हाथीनी के संग करना चाहिए इस प्रकार से कोई वेक्तेगास्त्री के संग करना चाहिए तो दूसरे इस्त्री के जो प्रेमी उनके रारा बान दिया जाएगा एक सेंट्ली पर्षण जो बन में निवास कर रहा है सन्यास जीवन जी के कोई भी ऐसा सांग या म्यूजिक नहीं सुनना चाहिए जिससे असे बहुती कानल दा इसकी वज़ा सेंट्ली पर्षण को एक हिरन का अध्यान करना चाहिए कि इस प्रकार से हिरन जो है एक स्वीट म्यूजिक सुनके शिकारी के द्वारा पकड़ा जाता है वह उसकी तरह भागता है तो इस प्रकार से संसारिक नाच गाना और म्यूजिक से एक सुन्दर स्प्री के द्वारा गया गया संदा नाच गाना इसकी तरफ करके बड़े-बड़े रिशी रिशी श्रंग जो म्रगी के पुत्र था वो भी इसमें कंट्रोल हो गया पिंगला जो एक वैशिया थी जो इसकी गयारवे स्कर्ण में बोलती है भागवान कर शोद्धों को सुना रहे पिंगला कर रचे बोलते हैं कि पिंगला वैशिया बोलती कि किस प्रकार से मैं भ्रमित हो गई है कि मैं अपने मन को कंट्रोल नहीं कर पाई है मुर्ख प्रकार से एक मन मैंने कामी मिच्छा की और एक मुर्ख विक्ती से पैसे के लिए किसी मूर्ख व्यक्ति को अपना ग्राहच बना लिए मैं इतनी मूर्ख हो कि मैंने उस व्यक्ति की सेवा छोड़ दी जो हमेशा मेरे हर्दे में परमात्मा ग्रूप में निवास करता और जो वास्ते मुझे सबसे प्री वो जो प्री है मुझे वो ही इस भामान का भगवाद है वो वास्तिक लव देने वाला है पीनेस देने वाला है और सारण धन देने वाला खुशाली देना है हलाकि वो मेरे हर्दे में निवास करता है पर मैंने उसको हमेशा नेगलेट कर दिया मैंने उन लोगों की सेवा की जो मेरी वास्तिक इच्छा को कभी भी सेटिस्फाइ नहीं कर सकते हैं और जुने ने मेरे जी उन में केवल अनेपीनेस, फियर, एंग्जाइटी भय, चिंता, शोग और ब्रहमी लाए मैंने किस प्रकार से अपने यूजलेसली अपने सोल को टॉर्चर किया आत्मा को दुखी किया मैंने अपने शरीर को लस्टी, ग्रीडी, कामी, लोभी व्यक्तियों को सोप दिया जो स्वैम दया के बाद इस प्रकार से मैंने जो वैशिया का पैशा किया मैंने सोचा कि मुझे धन और मैथन कारण मिलेगा ये जो भौतिक शरीर एक घर के समाने जिसमें मैं रह रही हूँ जो हडिया है ये मेरे स्पाइन, रिप, आर्म, लेक ये बीम है उस घर की बीम के समाने घर में जो बीम और कॉलम रहती है बीम, क्राज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ है दुर्गंदित निकलती है मेरे अलावा ऐसी कौन मूर्ख होगी जो प्रकार से इस भौतिक शरीर को जिसने समर्पित कर दिया सोचा कि मुझे इससे आनद मिलेगा और प्रेम मिलेगा इस विदे नगरी में मैं पूर्णुप से मुल्ख हो मैंने भगवान को पूरी तरह से नेगलेट किया जो वास्तों में सब कुछ देने लाएगा मैंने अपने अध्यात्मी ग्रूप को नेगलेट किया और इसके मज़े में कई पुरुशों के साथ में मैं आनन्द प्राप्त करने में इस प्रकार से ये बच्तिवी सिंदान सत्विठा को लूँ इसमें सारा ये इस बहुती जग्रत का रियल वर्ष्य बता रहें अभी समय हो गया है तो हम इसको यहीं पे विराम देते हैं इसके आगे का जो अगे यहीं चैतिने भागोता है इस लोग का जो है इसी के ताफ्तरी में बच्तिश्दा सब्स्रिठा को लिख रहे हैं इतना लगबा जो है अब आज क्लास कहीं पर विष्णाम देते हैं इसके बाद आप अब बाकी जो है कल की क्लास में करेंगे हरे कृः अब बख्तम का बहुत बहुत्बाट है लिए सब्सक्रों इसक्रप्रे कोई असे में क्लस में लेकर से